हलो फ्रेंट्स दिव्या वेलकम बेक तो मैं चैनल वेलनेस एंड फूड आज हम बनाएंगे ओरियो शेक इसमें हमने एक सीक्रिट इंग्रीडेंट्स डाला है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अपने घर पर जरूर ट्राइ कीजेगा तो चलिए फ्रेंट्स इस ओरियो शेक को कैसे बनाया जाता है इस ओरियो शेक को बनाने के लिए मैंने यहां पर आठ ओरियो के बिस्किट ले लिए हैं यहां मैंने वाइट क्रीम वाले बिस्किट लिए हैं आप चाहें तो चौकलेट क्रीम वाले बिस्किट भी ले सकते हैं अब हम ले लेते हैं एक mixer jar, इस jar में मैं इन biscuits को break करके डाल देती हूँ, ये सारे biscuits डाल दिये हैं इसमें, और अब मैं इनको grind कर लेती हूँ, तो friends, अभी हमको इसमें दूद नहीं डालना है, अभी हमको इसको बिना दूद के ही grind कर लेना है इन biscuits को, सभी biscuits का powder form कर लिया है, अब इसमें मैं डाल देती हूँ, एक कप ठंडा दूद, साथी मैं डाल देती हूँ, वन स्कूप भरके वनीला आईस क्रीम, लास्ट मैं इसमें डाल देती हूँ, आदी चम्मच कॉफी पाउडर, तो friends, आप इसमें कॉफी पाउडर जरूर डालें, कॉफी पाउडर डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, एक बार इन सब चीजों को दुबारा से अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं, और फिर हमारा शेक बनके रेडी हो जाएगा, शेक बनके रेडी हो गया है, इसको सर्फ कर लेते हैं, शेक के ऊपर थोड़े से ओरियो बिस्किट की छोटे-छोटे पीसिस डाल देती हूँ, आप चाहें तो इसकी जगे वनिला ऐस्क्रीम भी डाल सकते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, थैंक यू,